Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this is To The Point. एक ऐसी सीरीज जहां पे हम लोग Current Affairs को डिस्कस करते हैं बहुत ही प्रिसाइज, बहुत ही To the Point तरीके से फॉर your prelims examination, कि ऐसे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो प्रीलिम्स के अंदर पूछे जा सकते हैं एंड एग्जैक्टली उन टॉपिक्स में भी क्या इंपॉर्टेंट है जो प्रीलिम में पूछा जा सकता है। तो ये सीरीज उसको कवर करती है। सो I would suggest कि अगर आप यहाँ पे नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लो आप इस चैनल को, और ये पर्टिकुलर प्लेलिस्ट जो है आप सेव भी करके रख सकते हो ताकि इसकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। हफ्ते के अंदर 3 वीडियोस आती हैं उस पिछले वीक के जो टॉप Current Affairs होते हैं, मतलब टॉप इन द सेंस की प्रोबेबिलिटी वाइज कि किससे सवाल पूछा जा सकता है या फिर, अ, पूछा जाना चाहिए, उन सवालों को, उन टॉपिक्स को हम यहाँ पे लेके आते हैं सीरीज के अंदर। उसके ऊपर बहुत ही To the Point तरीके से एक वीडियो बनती है और वो टॉपिक आपका ये वीडियो देखने के बाद you can consider कि वो हो गया है, it's done, right. चलिए आज के टॉपिक पे चलते हैं, which is UDAN 5.0। उड़ान स्कीम के बारे में आपने सुना होगा, जो नए बच्चे अभी जुड़ रहे हैं उनको मैं बता देता हूं कि उड़ान स्कीम क्या है। जो पुराने आपने सुन रखा होगा कि उड़ान है, उसके 4 राउंड ऑलरेडी हो चुके हैं। This is the 5th round UDAN 5.0 जो भी रिलीज हुआ है, जो लॉन्च हुआ है, this is UDAN 5.0। Basically government of India, ministry of civil aviation के थ्रू जो फ्लाइंग है उसको चीप करना चाह रही है फॉर एवरीवन, जो कि हम देख, देख रहे हैं इसके नाम में भी उड़े देश का आम नागरिक, राइट। We know that अगर आप एक कोने से दूसरे कोने या कहीं से कहीं ट्रेवल करना चाह रहे हो तो flying is the fastest way, right. And if you save time that means you save money, you save, uh, resources. आप वो पर्टिकुलर, uh, जो टाइम है वो कहीं और लगा सकते हो आप, राइट, है ना। इस टाइप की चीजों को ध्यान में रखते हुए, प्लस, uh, पॉपुलर स्कीम तो है ये, एवरीबडी वांट्स टू फ्लाई और सरकार चाहेगी कि वो सबके लिए फ्लाइंग ईजी कर दे, right. Uh, we can not forget about the political angle in this, right. उड़े देश का आम नागरिक, which is the regional connectivity scheme. अब इसमें क्या हो रहा है स्कीम के अंदर, अभी हम देखेंगे भी कि बहुत सारे रीजनल एयरपोर्ट्स को भी डेवलप किया हुआ है। Not only airports, आपके हेलीपोर्ट्स और एरोड्रोम्स को भी। एरोड्रोम्स is कि जहां पे, अ, अ, वाटर का यूज करके, मतलब किसी भी एक प्रोसेस में अगर वाटर का यूज हो रहा है, चाहे बोर्डिंग में हो रहा है, चाहे डिपार्चर में हो रहा है, किसी भी चीज में अगर वाटर का इस्तेमाल हो रहा है उसको हम एरोड्रोम बोल देते हैं, राइट। वो सारी चीजें भी डेवलप हुई हैं, राइट। अभी आपने देखा होगा कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप नॉर्थ में रह रहे हो तो पहले आपकी ये पालमपुर हो गया, या फिर अगर एक और हिमाचल की अगर हम बात करें, फॉर एग्जांपल कांगड़ा, कुल्लू, तो इन सब के आपने एयरपोर्ट्स इतने ज्यादा एक्टिव नहीं सुने होंगे पहले, राइट। लेकिन आफ्टर this scheme ये सारे एयरपोर्ट स्प्रंग अप हुए हैं, है ना, ये सारे थोड़े थोड़े एक्टिव हुए हैं because सरकार एयरलाइंस को सब्सिडी देती है इस चीज के लिए। वो हम देखते हैं कि कैसे कैसे ये चीजें होती हैं और थोड़े से और फैक्ट इसके बारे में, है ना। अभी क्या है कि मिनिस्ट्री ने इनिशिएट किया है कि एयरलाइन से कि वो वेरियस रूट्स पे जो जहाँ पे ऑपरेट करना चाह रहे हैं, वेरियस रूट्स का मतलब कि आप सेलेक्ट कर लो कि मैं फॉर एग्जांपल मैं चंडीगढ़ और लेह के बीच में फ्लाइट ऑपरेट करूंगा, है ना। If airline से कि मैं यहाँ से यहाँ तक मैं फ्लाइट ऑपरेट आपको करके देंगे हम लोग, है ना, तो उसके लिए बिड्स मंगाई हैं इन्होंने। उड़ान स्कीम के बारे में देखते हैं पहले कि उड़ान स्कीम एक्चुअल में क्या है। Scheme was launched by Ministry of Civil Aviation, हमने स्टार्टिंग में देख लिया, for regional airport development and regional connectivity enhancement, ठीक है। तो मतलब कि अगर ये स्कीम का कोई सवाल आता है उसके अंदर कि उड़ान स्कीम, है ना, which of the following is true in context of UDAN scheme, है ना, तो आपने ये ध्यान में रखना है कि airport development, regional airport development इसका एक मेजर कार्य है। एयरलाइंस के थ्रू ये क्या करती है, ये जैसे अभी लिखा होगा कहीं पे, मैं आपको दिखा देता हूं पहले ही। स्कीम्स की स्कीम के under airlines have to cap air fares for 50% of the total seats at rupees 2500 per hour of flight, ठीक है। मतलब कि अगर फ्लाइट आपकी आधे घंटे की फ्लाइट है, फॉर एग्जांपल कोई दो डेस्टिनेशन है, पॉइंट ए पॉइंट बी, उनके बीच में आधे घंटे की फ्लाइट है, तो उसकी जो कैपिंग होएगी हाफ ऑफ the seats की, that is बारह सौ पचास रुपए, राइट। और ये बहुत इकोनॉमिकल होता है। और अगर एयरलाइंस की अगर हम बात करें, आधे घंटे की फ्लाइट है, that means वो इजीली ढाई सौ तीन सौ किलोमीटर जो है वो कवर कर देगा उतने में, और इससे ज़्यादा की ही कॉस्ट होती है अगर आप किसी अच्छी वॉल्वो बस में जाना चाहो, है ना, तो और टाइम छः छः आठ घंटे लग सकते हैं, राइट। तो उस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो ये आपका टाइम भी बचाएगी, और airlines have to cap air fares for fifty percent of the total seats at rupees twenty five hundred per hour of flight, है ना। तो चलिए वापस चलते हैं अभी। तो इसके लिए आपको वहां पे एयरपोर्ट होना भी जरूरी है, है ना। तो हर छोटे शहरों के अंदर भी और रिमोट एरियाज के अंदर भी अब एयरपोर्ट्स और हेलीपोर्ट्स और एरोड्रोम्स ये खुलने लगे हैं, राइट। अभी हम देखते हैं कि इसके जैसे ये पांचवा फेज है UDAN 5.0, इसके पहले चार फेज के अंदर धीरे धीरे ऐसे ही कनेक्टिविटी इंक्रीज हुई है कि जैसे फॉर एग्जांपल एक में हमने स्कीम लॉन्च करी और डीफंक्ट, है ना, और डॉर्मेंट एयरपोर्ट्स को एक्टिव किया, इसके बाद में हम हिली एरियाज में गए, उसके बाद में हम आइलैंड्स कवर किए हैं। तो इस ये स्कीम ऐसे धीरे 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 जो है प्रोग्रेस कर रही है। अब UDAN 5.0 है, इसके अंदर भी कुछ अपडेट्स आए हैं पहले के मुकाबले। फॉर एग्जाम्पल अभी तक जो था कि इस स्कीम के अंदर पॉइंट ए और पॉइंट बी का जो डेस्ट, जिसके डेस्टिनेशन और सोर्स के बीच में डिस्टेंस है वो I think 500 या 600, अभी चेक कर लेते हैं, फैक्ट चेक कर लेते हैं। Let us assume कि वो 600 किलोमीटर है, तो 600 किलोमीटर का डिस्टेंस होता था। अब की मैक्सिमम इतना ही एयरलाइन जो है वो रूट प्लान कर सकती है, उसके ऊपर ही कैपिंग मिलेगी और उसके ऊपर ही उड़ान स्कीम की जो वीजीएफ है, जो सब्सिडी है, वो मिलेगी। वीजीएफ क्या है वो भी अभी हम देखते हैं, वो सब्सिडी उस पर मिलेगी। अब ये कैपिंग हटा दी गई है, राइट। तो इस टाइप के चेंजेस हैं इसके अंदर। चलिए आगे देखते हैं।
It is a part of the National Civil Aviation Policy which, uh, which was launched in 2016. The scheme is applicable for a period of 10 years. पर ये जिस सक्सेस से चल रही है, there is a possibility कि इसको शायद और आगे बढ़ाया जाए, राइट? क्योंकि इन्होंने, अ, एयरपोर्ट जो हैं वो अच्छे खासे तरीके से, अ, फंक्शनल कर दिए हैं। आप देख पाओगे अगर आप कभी, जैसे पहले आप फ्लाइट्स वगैरह जब चेक करते थे तो इतने रीजनल एयरपोर्ट जो हैं वो पॉपअप नहीं होते थे, है ना। अब तो आपको हर 250-300 किलोमीटर पे एक एयरपोर्ट दिख जाता है। एंड, uh, इसी के, uh, मिनिस्ट्री के डेटा के थ्रू ही हमें पता लगता है कि पहले 2014 से लेके अभी तक 2014 में लगभग 71 के करीब एयरपोर्ट्स जो हैं वो एक्टिव थे, और अभी जो है it is more than 140 airports, right, जो एक्टिव हैं राइट now, right. तो ये स्कीम का हम कह सकते हैं कि स्कीम का हासिल है, ये, ये इस स्कीम के थ्रू पॉसिबल हुआ है, right. Objectives, improve the air connectivity to remote and regional areas of India, ठीक है। अब एयर कनेक्टिविटी इंप्रूव करनी है तो क्या करोगे आप? फ्लाइट भी सस्ती करोगे, एयरलाइंस को इंसेंटिवाइज भी करोगे और एयरपोर्ट भी दोगे वहां पे, है ना। तो इस टाइप की सर्विसेज भी दोगे, तो कितनी सारी जॉब क्रिएशन भी इसके थ्रू होती है। Development of remote areas and enhancing trade and commerce and tourism expansion, enable common people to access air travel with affordable rates, employment creation in the aviation sector, जो वो भी बात करी है। Key features, airlines have to carry 50% of the total seats at rupees 2500 per hour of flight, ठीक है। ये याद रखना है कि पर आवर ऑफ फ्लाइट है यहाँ पे, वो किस किस की बात कर रहे हैं, 25 और per hour of flight. This would be achieved through a financial, ये ध्यान से देखना है, a financial stimulus in the form of concessions from state and central government and airport operators. क्या मतलब है इसका, financial stimulus in form of concessions? क्योंकि एक एयरपोर्ट की बहुत सारी फीस होती है। When a plane lands, है ना, तो उसको एटीसी की फीस भी भरनी होती है, जहां प्लेन पार्क होता है वो वाली फीस भी भरनी होती है, वॉकवे जो रैंप्स यूज करते हैं हम, टर्मिनल यूज कर रहे हैं, उसकी फीस भरनी होती है, right. N number of fees are there, है ना, एंट्री फीस, एग्जिट फीस, जैसे जैसे वो, आ, आप अगर आप नॉर्मल गाड़ी में भी जाओ तब भी आपको एंट्री एग्जिट पे टोल वगैरह देना पड़ता है, है ना। Eight <coughs> excuse me, eighty to hundred rupees आपको देना पड़ता है एयरपोर्ट सिर्फ क्रॉस करने के लिए। वैसे ही जहाज को भी देना पड़ता है, एयरलाइंस को भी देना पड़ता है। तो ये एक नेगेटिव कैरी होता है, अ, एयरपोर्ट्स, अ, एयरलाइंस के लिए, राइट। तो उसको कंसेशन कर देते हैं, उसको फ्री कर देते हैं। तब भी अगर आपको वारा नहीं खाता, तब भी अगर आपको पूरा नहीं पड़ता, वायबल नहीं है वो आपकी deal, we have viability gap funding, a government grant provided to the airlines, ये ध्यान रखना है किसको दे रही है वो, to the airlines, to bridge the gap between the cost of operations and expected revenue, है ना। आपने कंसेशन दे दिया, है ना, तब भी एयरलाइंस को जो है वो पूरा नहीं पड़ता है, है ना, क्योंकि आपने 50% ऑफ the seats को ढाई सौ, अ, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, ढाई हजार पर आवर ऑफ फ्लाइट पे कैप कर रखा है, लेकिन इससे ज्यादा की खपत होती है। अगर आप ओवरऑल निकालो पर आवर ऑफ फ्लाइट इससे ऊपर की, अ, कॉस्ट लगाती है, राइट। तो वो गैप कैसे पूरा होगा even after concession, that is VGF, Viability gap funding, viability का मतलब होता है कि ये डील हमें वारा नहीं खा रही, जैसे पंजाबी में जो लोग नॉर्थ से देख रहे हैं, है ना, कि यार ये सौदा मेरे लिए सही नहीं है, वायबल नहीं है, है ना, कि मेरे को पूरा नहीं पड़ रहा है, तो उसको उसको बोलते हैं कि जो वायबिलिटी में गैप आ रहा है उसकी फंडिंग कैसे होता है ये आरसीएफ के थ्रू, रीजनल कनेक्टिविटी फंड, है ना, वो इसके इसको करने के लिए क्रिएट किया गया था। इसमें क्या है कि जो पार्टनर स्टेट गवर्नमेंट है, other than the UTs and north eastern region states where contribution will be 10%, partner states को, पार्टनर स्टेट गवर्नमेंट को 20% शेयर देना पड़ेगा और बचा हुआ 80% will be by central government. ठीक है, तो बचा हुआ 80% आपका सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है और जो 20% है कंट्रीब्यूशन वो आपका पार्टनर स्टेट गवर्नमेंट का होगा, जो कहेगी कि आ, हमारे यहाँ पे रीजनल कनेक्टिविटी बढ़ाओ। की फीचर्स ऑफ UDAN 5.0, ये बहुत ब्रीफ में देखते हैं, इसको ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, दो चार चीजें ही है। मेन जो सवाल इस पे बनेगा वो पहले वालों पे बनेगा कि ये क्या क्या इंक्लूड करता है। मोस्टली आपको वो यही घुमाएंगे कि उड़ान स्कीम है तो वो आपके टिकट्स को कंसेशन देने की स्कीम है, राइट। टिकट्स को कंसेशन देने का उसका एक सब पार्ट है, <clears throat> मेन काम उसका रीजनल कनेक्टिविटी बढ़ाना है, which includes airports, aerodromes और आपका हेलीपोर्ट्स डेवलप करना, राइट। चलिए थोड़ा देखते हैं इसको। टू एनहांस कनेक्टिविटी, ये सेम बात हो गई है, सेम ही रहेगा क्योंकि स्कीम अल्टीमेटली वही है। <coughs> इसका टारगेट क्या है? Operationalising thousand routes and fifty additional airports, heliports and water aerodromes. किसके ऊपर फोकस करेंगे ये? <clears throat> कैटेगरी टू, ट्वेंटी टू एट्टी सीट्स के जहाज होते हैं, छोटे वाले जहाज होते हैं, and category three more than eighty seats वाले, राइट। तो इसके ऊपर फोकस रहेगा। इससे पहले छोटे जहाज के ऊपर और हेलीकॉप्टर्स के ऊपर भी फोकस रहा था। इस वाली पर्टिकुलर स्कीम के अंदर इस, इसके ऊपर 5.0 के अंदर इस पे फोकस रहेगा। There is no restriction on the distance between the origin and the destination of the flight. This was earlier capped at at 600 kilometers. ये इससे पहले कितने पे था? 600 किलोमीटर पे इसकी कैपिंग हो रखी थी, है ना, कि फॉर एग्जांपल एक डेस्टिनेशन यहाँ है, एक डेस्टिनेशन यहाँ है, फ्लाइट के इसके अंदर it should be less than 600 kilometres, right. ये थोड़ा पेन बारीक नहीं चल पा रहा है तो आप समझ पा रहे होंगे इसमें। चलिए, it will connect more than 50 wild life and tourist destination. इसके अलावा भी हमारी बहुत सारी स्कीम्स चल रही हैं अभी। फॉर एग्जांपल एक वीडियो हमने शायद To the Point के अंदर भी डाली थी, आप एक बार चेक कर लेना। वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम, जिसके अंदर वन विलेज वन प्रोडक्ट है ना, उसको uh, थोड़ा सा बढ़ावा मिल रहा है उस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर, और साथ में उसके अंदर टूरिज्म की एनहेंसमेंट की भी बात हुई थी। बेसिकली वो वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम हमारे जो इंडो चाइना बॉर्डर की जो हमारी विलेजेस हैं, बॉर्डर विलेजेस हैं, उसको डेवलप करने की बात हो रही थी कि यहाँ पे पूरी तरह डेवलपमेंट पहुँच जाए, है ना। वो भी आप इस स्कीम के साथ में लिंक कर सकते हो। हालाँकि जब हम क्लास में इस चीज़ को पढ़ते हैं तो हम बहुत डिटेल में जाते हैं इन चीज़ों में कि कैसे हम इंटरलिंक करें चीज़ों को ताकि समझ में आ जाए, है ना। क्योंकि मैं आपके सामने कितनी इंटरलिंक करके दिखा सकता हूँ, मेरे पास लिमिटेड टाइम होता है यहाँ पे क्लास में। इनफैक्ट जब हम प्रॉपर Current Affairs की क्लास यहाँ पे ले रहे होते हैं, not in not in to the point but current affairs class which happens in Abhimanyu, I think every every Saturday and Monday it happens at around 3 PM, थोड़ा सा टाइम ऊपर नीचे 3 पीएम वहाँ पे वो होता है। और पिछले वीक के Current Affairs को हम लोग डिस्कस करते हैं और वहाँ पे इस टाइप के कनेक्शंस बिल्ड करते हैं कि अच्छा border area development BADP, BADP और इसको कैसे लिंक किया जा सकता है ना, ताकि जब आप आंसर लिखो तो वो श्योर शॉट सा आंसर हो कि हाँ इसको पता है कि ये क्या बात कर रहा है, right. If you wish to see that class की उसमें कैसे होता है, कनेक्शंस कैसे बिल्ड होते हैं, I would suggest कि you check link down there, you get a seven days free trial अगर आप नीचे दिए हुए लिंक से जाते हो। Current Affairs की वो क्लास है, it is for both pre and mains. वो प्री एंड मेंस के लिए ऑफलाइन ऑनलाइन फॉर्मेट दोनों में है। I would suggest कि आप एक बार ऑफलाइन आओ, यहाँ पे बैठो, थोड़ी इंटरेक्शन भी हो जाती है। और थ्री प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी है इसमें। एक इसमें हम class, there are two classes, then you get weekly PDFs and number three you get weekly test as well. तो एक पीडीएफ आपको मिलती है <coughs> एक हफ्ते की एक पीडीएफ मिलती है आपको, जिसके अंदर मल्टीपल सोर्सेज के कंटेंट बहुत ज़्यादा ट्यून करके, बहुत ज़्यादा रिफाइन करके आपको क्लास के अंदर जो है वो प्रोवाइड किया जाता है। उसके अंदर आपके डैशबोर्ड के अंदर in the form of PDF जो है प्रोवाइड किया जाता है, मतलब ताकि आपको बहुत सारे न्यूज़पेपर पढ़ने की जरूरत ना पड़े और वो टाइम को आप यूटिलाइज करो आपका स्टैटिक बिल्ड करने में, जहां से मोस्टली आजकल यूपीएससी पूछ रहा है। ये रेलिवेंस यूज होती है Current Affairs के थ्रू, है ना। तो ये सारी चीजें आप क्लास में सीख जाते हो and you get weekly test, ताकि आपने जो ऊपर दो चीजें करी हैं वो एक तरह से वैलिडेट और पुख्ता हो जाए, पक्की हो जाए, है ना। लिंक is down there, सात दिन का फ्री ट्रायल है, you check it out. ठीक है, चलिए। Airlines must commence operations within four months. पहले क्या था कि छह मंथ के अंदर करना था, अब डेडलाइन और कम कर दी कि यार फटाफट आप चार महीने के अंदर अंदर इसको लॉन्च कीजिए। A list of airports that are ready for operation or would soon be ready for operation will be provided इस स्कीम के अंदर, ठीक है। और अभी तक की अचीवमेंट्स देख लेते हैं फटाफट एट अ ग्लांस, because ये वीडियो थोड़ी आ, लंबी जा रही है, इसको अभी फटाफट देख लेते हैं इसको। टीयर टू टीयर थ्री सिटीज के अंदर अफोर्डेबल एयर फेयर्स प्रोवाइड किए हैं इसने, ये बोलना चाह रहा है वो। नंबर ऑफ ऑपरेशनल एयरपोर्ट्स, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप डायरेक्टली कोट भी कर सकते हो। और ये जो डेटा है ये अगस्त 2022 का डेटा है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन का, है ना। तो आप अगर कहीं पे कोट करो तो इस टाइप की जो चीज़ें आप कोट कर सकते हो, है ना। और अगर आप सोर्स कोट कर दोगे और खासकर मिनिस्ट्री और सरकारी डेटा होता है तो वो उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है, उसको मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं।
ठीक है, gone up to 141 from 74, right? 68 underserved unserved destinations which include 58 airports, 8 heliports and 2 water aerodromes have been connected under Udan scheme. ठीक है, with 425 new routes initiated, Udan has provided air connectivity to more than 29 states slash UTs across the country. More than 1 crore passengers have availed the benefits of this scheme. है ना? All right, thank you so much. ये एक पुरानी स्कीम है, है ना, और 2026 तक की ये, अ, स्कीम, इसके अंदर जो प्लानिंग है 2026 तक कहा गया है कि 26 तक की ये स्कीम रहेगी, राइट। अपडेट्स रेगुलर आते रहते हैं। This is UDAN 5.0, 1 2 3 4 ऑलरेडी आ चुके हैं phases and this is the fifth one. और क्योंकि ये कॉन्स्टेंटली अपडेट हो रही है और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है, जैसे हमने अभी देखा कि 1 करोड़ लोग इसे अवेल कर चुके हैं, 141 एयरपोर्ट्स ऑपरेशनल हो गए हैं, 68 ऐसे एयरपोर्ट जो पहले काम ही नहीं करते थे उनको अनसर्व्ड एयरपोर्ट थे, अंडर सर्व्ड एयरपोर्ट थे, उनको भी चला दिया है। तो हो सकता है कि यूपीएससी इसके ऊपर सवाल पूछे, राइट। कौन कौन से सवाल पूछे कि हमने बीच में डिस्कस किया है, टॉपिक इतना मुश्किल नहीं है। All the best, thank you so much for watching. My name is Rohit Garcha. This series is called To the Point and this is Abhimanyu IAS.